प्लियों शिक्षारतियों आपका स्वागत है आज हम एक महत्वपुर्ण विशे पर बात करने जा रहे हैं आपका जो पहला पार्ट है वो है कविता कैसे पढ़ें यह पार्ट इसलिए रखा गया है क्योंकि वैसे तो आप बच्पन से ही कविताएं पढ़ते हैं लेकिन आपके मन में जिग्यासा होती होगी कि कविता है क्या और कविता गद्य से कैसे अलग है इन सारी बातों को समझने के लिए यह जानना जरूरी है कि कविता का सुरूप क्या है शिक्षार्तियों कविता के स्वरूप को जानने के लिए अगर आप देखें तो उसमें आपको नजर आएगा कि उसमें भावों की अभिव्यक्ति की जाती है और भावों की अभिव्यक्ति के लिए सौंदर्य विधान किया जाता है अच्छी तरह से उसे अलंकार और रस के साथ प्रस्तुत किया जाता है अंग्रेजी में कहा गया है poetry is the spontaneous overflow of powerful feelings इसका तातपर यह है कि कविता हमारी सहज अभिव्यक्ति है उसमें विशय को उतना महत्व नहीं दिया जाता है जितना भावों को प्रस्तुत करने में उसमें कला दिखाई जाती है और कविता पर जब हम विस्तार से बात करेंगे तो हम देखेंगे कि किस तरह से कविता और गद्य में अंतर है कविता और गद्य में अंतर की बात करते हैं तो जो उपरी तोर पे अंतर समझ में आता है वह है कि कविता में भावों की प्रधानता होती है और गद्य में विचारों की प्रधानता होती है और इसी अंतर के आधार पर हम आगे चर्चा को आगे बढ़ाएंगे आगे हम देखते हैं कि इस पार्ट को पढ़ाने का उद्देश्च क्या है इस पार्ट में हम कविता के स्वरूप पर बात करेंगे कविता का हमारे जीवन में क्या महत्व है इस पर चर्चा करेंगे उसके जो अवयव हैं कविता के उसको देखने की कोशिश करेंगे कविता क्यों पढ़ें और कैसे पढ़ें इस पर भी विस्तार से बात करेंगे और उसी के अंतरगत कविता के भावपक्ष और शिल्पक्ष पर बात करेंगे तो इन सारी बातों को समेटते हुए हम कोशिश करेंगे कि इस पार्ट को आसानी से हदयंगम कर सकें आप और आप समझ सकें कविता का जो जन्म हुआ वह संस्कृत वांगमे में दिखाई देता है उस समय रचनाकारों ने कविता को अलग ढंग से देखने की कोशिश की इसलिए कहा गया कि शब्दार्थव सहितव काव्यम अर्थात शब्द और अर्थ का जब सुन्दर समन्वे हो तो काव्य की सृष्टी होती है और इसके लिए उन्होंने कभी रस को प्रधानता दी कभी अलंगकार को कभी रीती को कभी वक्रोक्ती को तो इस तरह से अलग-अलग विचार समय समय पर आते रहे लेकिन संस्कृत वांगमे के बाद जब हम हिंदी वांगमे को देखते हैं तो हम देखते हैं कि वहां साहित्य का जो सुरूप है वह पूरी तरह बदल गया है और इसके लिए हम सबसे पहले शुक्ल जी को देखते हैं कि शुकल जी ने जब साहित्य की परिभाशा दी कविता की परिभाशा दी तो उन्होंने कहा कि हरदय की मुक्ति की साधना के लिए मनुष्य की वाणी जो शब्द विधान करती आई है उसे कविता कहते हैं कविता में हरदय की अभिव्यक्ति होती है और हरदय की अभिव्यक्ति शब्दों के माध्यम से होती है कविता एक संसलिस्ट विधा है उसमें भावों को बहुती गहराई से देखा जाता है व्यापक रूप में देखा जाता है इसलिए शुकल जी ने मुक्ति की साधना के करता है तो उसे मुक्ति का असास होता है और इसे मैनस्पुत्र भी कहा जाता है कि कविता का जब जन्म होता है तो रचनाकार आलादित हो उठता है पहले तो वह स्वानता सुखाय ग्रहंड करता है और उसके बाद लोगों को भी आलादित करता है मनोरंजन प्रदान करता है उसी तरह से जब हम आचारे हजारी प्रिशाद दिवेदी को देखते हैं तो उन्होंने नए ढंग से परिभाशित करने की कोशिश की उन्होंने कहा कि कविता का लोक प्रचलित अर्थ वह वाक्य है जिसमें भाववेश हो कलपना हो पदलालित्य हो तथा प्रयोजन की सीमा समाप्त हो चुकी हो उनका कहना है कि इसमें भाववेश हो भाववेश का क्या आर्थ है कि उसमें भावों की सुन्दर अभिव्यक्ति हो जब कविता की परिभाशा इसी तरह से आगे बढ़ती रही तो लोगों ने अलग-अलग धंग से उसको परिभाशित करने की कोशिश की और यह निशकर्ष निकल कर आया कि कविता में भाव की प्रधानता होती है इसलिए उसमें विचार का पक्ष बहुत ही संतुलित होता है बहुत कम होता है और भावों की अभिव्यक्ति के लिए कल्पना की अवशक्ता होती है जब रचनाकार कल्पना के सम्मिश्रण से उस रचना की स्रिष्टी करता है तो वह देखता है कि उसमें नवीनता है, उसमें नई उद्भावनाएं हैं, नई स्रिस्टी होती है इसलिए कहा जाता है कि कविता में विचार की या चिंतन की जटिलता नहीं होती अर्थात उसमें विचारपक्ष प्रधान नहीं होता चिंतन पर ज़्यादा गौर नहीं किया जाता भावों को प्रमुक्ता दी जाती है और इन भावों की अभिवक्ति के लिए रचनाकार एक बिम्ब विधान करता है अर्थात शब्द चित्र खड़ा करता है उसके अलावा अगर भाषा की हम बात करें तो अभिधा की अपेक्षा लक्षना की बिवात करता है उसमें अभिधा का अर्थ है जो शब्द कोश का अर्थ होता है वो अभिधा होती है लेकिन साहित्य में सब कुछ अभिधा में नहीं कहा जाता जब उसका लाक्षनिक प्रयोग होता है जैसे किसी व्यक्ति को मजबूत बताना है तो कहते हैं कि वह सिंग के समान है तो कविता में इस तरह से लाक्षनिक प्रयोग किया जाता है और इस तरह से कविता का एक पूरा स्वरूप स्पस्थ होता है हम आगे बढ़ते हैं तो हम देखते हैं कि कविता का हमारे जीवन में क्या महत्व है क्योंकि कविता केवल हमें मनोरण्यद नहीं पैदान करती बलकि वो हमारे जीवन में प्रेरणा देती है आपने देखा होगा कि बहुत से कवी हैं जिन में जीवन दर्शन है, जीवन मुल्यों की स्थापना है और जीवन के प्रती एक नई दृष्टी है जैसे अगर आप अग्य की कविता पढ़ते हैं तो आपने पढ़ा होगा या आप आगे कक्षाओं में देखेंगे कि उनकी एक कविता है साप तुम सब्वेतो हुए नहीं, नगर में बसना भी तुम्हें नहीं आया एक बात पूछों, उत्तर दोगे, तब कैसे सीखा डसना, विस कहां पाया अब यहाँ देखिए नगरीय सब्वेता पर व्यंग्य है रचनाकार बहुत ही सलिके से व्यंग्य पूर्ण सैली में अपनी बात कहना चाहता है और वह समाज को प्रेणा देना चाहता है कि जो लोग धोखा देते हैं, जो हमारे लिए अच्छा नहीं सोचते या समाज के लिए हितकर नहीं है, वह सर्प के समान है और उनसे हमें बच के रहना चाहिए, इस बात को कहने के लिए बहुत ही सरल भाषा का प्रियोग किया जाता है और सुगठित भाषा भी होनी चाहिए और साथ ही लयातमक्ता एक बहुत महत्वपुर्ण मिशेष्टा है कविता की अगर उसमें लय विधान नहीं होगा तो कविता का सौंदर ये निखरकर सामने नहीं आएगा जैसे मैं आपको उदारन देता हूँ प्रसाथ जी की बहुत ही सौंदर कविता है कामाईनी और कामाईनी की जो पंक्तियां हैं बड़े ही लयातमक्त हैं जैसे हिमगिरी के उत्तुंग शिखर पर बैट सिला की सीतल चहां एक पुरस भीगे नैनों से देख रहा था प्रले प्रवाह नीचे जलता उपर हिमता एक तरलता एक सगन एक तत्तु की ही प्रधानता कहो उसे जड़िया चेतन अब इसमें एक जो लयातमक्ता है एक जो संगीतातमक्ता है वह कविता को बहुत ही सशक्त बनाती है मनोरंजक बनाती है और शिक्षा प्रद भी बनाती है तो इस तरह से कविता का हमारे जीवन में बहुत बड़ा महत्व है और कविता हमारे जीवन को परिवर्तित करने की छमता रखती है अब हम आगे चलते हैं और देखते हैं कि कविता के अवयव कौन से हैं अर्थात कविता के वो कौन-कौन से अंग हैं जिन से मिलकर कविता का निर्मान होता है। जैसा कि पहले मने बताया था कि संस्कृत वांगमे में उसके अवयो के रूप में लोगों ने अलंकार को, ध्वनी को, रीती को, वक्रोक्ती को, रस को, इन सबों को अवयो के रूप में देखा. देकिन आधुनिक संदर्ब में इसका स्वरूप बदल गया और कविता के अंतरंग रूप और कविता के बहिरंग रूप इन दो रूपों में कविता को परिभाशित करने की कोशिश की गई. अंतरंग रूप का तात्पर है उसका बोधपक्ष या उसका भावपक्ष बोधपक्ष क्या होता है कि उसमें जो विशय ग्रहन किया गया है जैसे निराला की कविता है वह आता दो टूक कलेजे के करता पस्ताता पत्पर आता पेट पीठ दोनों मिलकर हैं एक चल रहा लकुटिया टेक मुठी भर दाने को भूख मिटाने को मोफटी पुरानी जोली को फैलाता दो टूक कलेजे के करता पस्ताता पत्पर आता इस तरह की जो कविताएं हैं वह आपकी द्रिष्टी को एक नई तस्वीर देते हैं विखारी का एक नया चित्र पस्तुत करते हैं तो यह उसका भाव पक्ष हुआ उसी तरह से उसका दूसरा पक्ष जो है वो बहिरंग पक्ष है वो उसका शिल्प पक्ष है शिल्प पक्ष का मतलब होता है उसका जो बाहरी आवरण है उसका जो शिल्प सौंदर्य है अर्थात ताना बाना उसका किस तरह से कविता बनी है जैसे पहले छंद विधान होता था छंदों के माध्यम से कविता होती थी लेकिन बाद में उसे अतुकांत कविता के रूप में भी देखा गया अतुकांत कविता जैसे निराला की कविता भी आपको मैंने बताई वह अतुकांत है उसमें छंद विधान नहीं है लेकिन अगर आप दोहों को देखेंगे चाहे रहीम के दोहे हो या बिहारी के दोहे हो उसमें 13 और 11 मात्राओं का आपको संयोग दिखाई देगा तो वो एक विशिष्ट पद्धती है लेकिन आज के रिशनाकारों ने उन पद्धतियों के विपरीत अतुकांत शैली को भी अपनाया है शिक्षारतियों अब आप विस्तार से यह देखें कि कविता का जो भाव पक्ष है उसमें कौन-कौन से तत्व निकर कर आते हैं अर्थाथ भाव पक्ष में कौन-कौन से तत्व बनेंगे जिसे भावों का निर्मान होगा तो उसमें मुख्य रूप से चार तत्तो नजर आएंगे आपको एक तो उसका कत्थ है कत्थ का मतलब होता है कि उसमें वस्तु क्या है अर्थात उसका मुख्य विशे क्या है अगर आपने विशे को समझ लिया तो उसके बाद उसमें रस की अभिव्यक्ति हुई है या नहीं या कौन से रसों की अभिव्यक्ति हुई है इसे समझने की कोशिश करेंगे जैसे श्रिंगार रस, करुन रस, रौदर रस ये विभिन जो रसों का विधान किया गया है उसे काववे की स्रिष्टी होती है और उसके बाद भावपक्ष में आप देखेंगे कि उसमें विचारों की भी स्रिष्टी है जैसे बहुत से रशिनाकार हैं जिनोंने उसमें ने ने विचारों को दिया है जैसे माखलना चतुरवेदी की कविता है पुष्प की अभिलाशा उसमें वो कहते हैं चाह नहीं मैं सुर्बाला के गहनों में गूथा जाऊं। चाह नहीं प्रेमी माला में बिन्ध प्यारी को लल्चाऊं। चाह नहीं सम्राटों के शव परहे हरी डाला जाऊं। चाह नहीं देवों के सिर पर चड़ों भाग्य पर इठलाऊं। मुझे तोड लेना वनमाली उस पत पर देना तुम फेक। मात्र भूमी पर सीष चड़ाने जिस्पत जाएं वीर अनेक। यहां रास्ट भक्ति की जो भावना है वो एक द्रिष्टी प्रदान करता है वो रास्ट प्रेम की स्रिष्टी करता है तो आपको कविता में इस तरह के विचार परक बातें भी देखने को मिलेंगी। उसके आलावा कलपना की जो बात है वास्तो में जो कवि होता है उसकी द्रिष्टी सामाने लोगों की द्रिष्टी से अलग होती है क्योंकि वह कलपना की स्रिष्टी करता है जैसे बिखारी का उदारन आपको दिया मैंने निराला ने जो बिखारी का जो चित्र प्रस्तुत किया है हम सभी बिखारी देखते हैं लेकिन उन्होंने जिस तरह से कलपना की है बिखारी की वह बहुत ही मार्मिक और हरदय को द्वेलित करने वाली है तो इस तरह से चार तत्तों से भावपक्ष का निर्मान होता है और जब आप उसके बहिरंग पक्ष पर जाएंगे तो उस इसमें भी अलग अलग तत्तों नजर आएंगे आपको और सिल्प को संवारने के लिए सिल्प को अच्छे ढंग से प्रस्तुत करने के लिए रशनाकार सुन्दर भाशा और शैली का प्रियोग करता है रशनाकार सरल भाशा का भी प्रियोग कर सकता है जिसमें तत्सम पिशज और विदेशद भासाएं आती है उसके अलावा संसलिस्ट शब्द विदान भी कर सकता है और उसके शैली भी बहुत ही मनोरंजक हो सकती है भहुत ही सारगरभित हो सकती है इसलिए भाषा और शैली का बहुत महत्व है चुकि भाषा ही वह हतियार है वह सशक्त माध्यम है जिसके माध्यम से रचनाकार अपनी बातों को प्रस्तूत करता है इसलिए भाषा जितनी ही सुगर होगी जितनी ही मनोरंजक होगी जितनी हमारे हृदय को बेधने वाली होगी उतनी ही प्रभावशाली मानी जाएगी अगर आप कभीर के दोहों को देखें तो उनकी भाषा में बड़ा ही प्रभावशाली स्वरूप नजर आएगा सिक्षार्तियों उसके बाद हम जो दूसरा तत्त्व है उस पर बात करते हैं वो है छंद विधान छंद विधान का आर्थ है कि पहले के कभीयों ने जो रिशनाओं की स्रिष्ट की है उसमें छंदों का एक विधान किया गया जैसे दोहे में 13 और 11 छंदों का विधान किया गया चौपाई में अलग विधान किया गया उसी तरह से अलग-अलग छंदों के रूप में आपको साहित्य देखनों को मिलेगा उसे साहित्य में लियात्मक्ताश और वैशित्र नजर आता है उसे एक रसों की स्रिष्टी भी होती है उसके बाद जब आप आगे बढ़ेंगे तो अलंकार विधान पर आपका द्यान जाएगा क्योंकि अलंकारों के द्वारा काव्य को सुशोवित किया जाता है उसे अलंकृत किया जाता है जैसे नारी की शुभा हाभूशन होते हैं उसी तरह से अलंकार भी साहित्य को सौंदर्यवान बनाते हैं। अलंकारों में जैसे शब्दा लंकार और अर्था लंकार होते हैं, तो आप बाद में जब पढ़ेंगे तो आप देखेंगे कि कहीं पे अनुप्रास की सुंदर अभिव्यक्ति हुई है, कहीं यमक लंकार है, उसी तरह से अर्था लंकार में उप्मा, वक्रोक्ति, आदी लंकारों की सृष्टि की गई है। तो ये सारे लंकार जो हैं वह आपको जगा जगा पे कविताओं में नजर आएंगे। इसके बाद हम देखेंगे कि कुछ अन्य तत्व भी हैं, जो साहित्य को सुंदर बनाते हैं, जैसे प्रतीक है, प्रतीकार्थ है कि तुल्ना करना। अगर आप सूर्दास को देखें तो सूर्दास ने भोरों का वरनन्द किया है, वहां भोरे प्रतीक हैं, श्यामरंग के और अपने सुभाव के, उन से तुल्ना की गई उधो की। तो भावने वहाँ प्रतीक हैं सीधे सीधे उदो को कुछ नहीं कहा गया भावरों के माध्यम से कहा गया तो एक प्रतीक विधान नजर आएगा उसी तरह से बिम्ब विधान का मतलब है एक चित्र विधान विशनाकार सीधे सीधे अपनी बात नहीं कहता बलकि वह चित्रों की सृष्टी करता है वह एक शब्द चित्र का निर्मान करता है और उसे भावनौं की एक प्रभावशाली अभिव्यक्ति होती है उसी तरह से रिती और गुण भी तत्व हैं जो साहित्य को प्रासंगिक बनाते हैं उसे सुन्दर बनाते हैं और हमारे हिर्दय के करीब बनाते हैं तो इस तरह से कलापक्ष के अंतरगत इन तत्वों को समेटा जाता है इनको प्रस्तुत किया जाता है अब हम बात करेंगे कि जब कविता के ये विभिन आंगों को हमने देख लिया उसके अवयों को देख लिया तो आखिर कविता पढ़ी कैसे जाए आगे के पाठों में आप देखेंगे कि अलग अलग रशनाकारों के विभिन काल खंडों के रशनाकारों को आपको पढ़ना प उन कविताओं को हम पढ़ें कैसे, जो सबसे पहला विंदु है, वो है कवी की भावनाओं तक पहुचना, इसका तात्परे क्या है, कि हर कवी अपनी रचनाओं में कुछ न कुछ भावनाओं को प्रगट करता है, अर्थात कहीं उसके अंदर रास्ट प्रेम होता है, कहीं पर करौनरस की अभिवक्ती करना चाता है, तो हमें यह देखना होगा कि कवी जिन भावनाओं को व्यक्त करना चाता है, वही भावनाओं हम रदेंगम कर सकें, उनको समझ सकें, तभी कविता अपने समगर रूप में हम से जुड़ती है, और हम उसका साधारनी करन कर पाते हैं, अर्थात उसकी भावनाओं से अपने को जोड़ पाते हैं, तो इसके लिए क्या जरूरी है कि कवी का जो परिचय है, अर्थात कवी की प्रिष्ट भूमी क्या है, उसका रचना कर्म किस तरह का है, उसके लेखन कोशल की क्या विशिश्ताय है, उसकी का व्यात्मक क्या अर्थात जब हम ले में हम पाठ करेंगे, तब ही हम देखेंगे कि उस पाठ पर हमारी समझ, हमारी पकड मजबूत होती है, क्योंकि शब्दों को तोड़ तोड़ कर उसको लियात्मक ढंग से पढ़ने से पाठ स्पस्ट होता है, और वह ग्राह ही होता है, उसके बाद जो तत्व आता है, वो है भासा सोंदरिय, चुकि भाषा के द्वारा विशे को प्रस्तुत किया जाता है, तो रचनकार ने जिस भाषा का प्रयोग किया है, उस भाषा से तारतम में बिठाना, जैसे आप देखेंगे कि मद्यकाल में ब्रजभाषा और अवधी का प्रयोग किय गया है तो आपको उस भासा को समझना बहुत जरूरी है उसके संदर्य को समझना जरूरी है कभीर दास की भासा को देखेंगे तो उसमें सदुकडी भासा का प्रयोग किया है विविन शेत्रों की भासाओं के शब्द आपको नजर आएंगे तो उसे समझना बहुत जरूरी है और आज के रचनकार हैं उनमें खड़ी बोली है तो खड़ी बोली को समझना आपके लिए ज्यादा आशान होगा आपको भाषा के जो मर्म है भाषा की जो गहराई है उसको समझना जरूरी है तभी आप पाठ को अच्छी तरह से समझ सकेंगे इसके लिए एक और भी बात जरूरी है कि आप एक कवी की जो विस्षिस्ताएं है उसका जो सौंदर्य है वही सौंदर्य अगर दूसरे कवी में भी मिलता है जैसे प्रकृति प्रेम है प्रकृति की प्रेम पराधारित रचनाएं बहुत से लेखकों में मिल जाएंगी तो कवीता से सिक्षार्थियों हमने कवीता कैसे पढ़ें इस पर विस्तार से चर्चा की और मुझे उमीद है कि आपने कवीता के स्वरूप को समझने की कोशिश की होगी देखिए कविता रदय को अंदोलित करती है रदय को भावों से भरती है और कविता कहीं न कहीं हमें कलपना लोक मिले जाती है इसलिए कविता को समझने के लिए उसमें अपने को समाहित करना आत्मसात करना बहुत जरूरी है क्योंकि कवि जब रचना की स्रिष्टी करता है तो उसमें अनेक भावनाएं नहित होती है और उन भावनाओं को पकड़ना उन्हें समझना और रदयंगम करना एक जटिल प्रक क्रिया है क्योंकि कविता सुनने में तो बहुत आनन देती है लेकिन कविता का मर्म समझना हो तो उसके सभी पक्षों को ध्यान देना होता है उसके सिधान्त को समझना होता है कविता में भाव की प्रधानता होती है लेकिन गद्य विचार प्रधान होते हैं उसके लावा कवि कविता एक संसलिस्ट प्रक्रिया है जहां तक भावपक्ष का प्रस्ण है भावपक्ष में तो विचार होते हैं कथ्य होते हैं कलपना होती है रस की सृष्टी होती है और इन सबों का जो सम्मिलन होता है वह भाव का निर्मान करता है लेकिन जब उसका ताना बाना बुना जा तो उसके आधार होते हैं, अलंकार, छंद विधान, बेम्ब विधान, प्रतीक विधान, फिर आपने देखा कि कविता हमारा केवल मनोरंजन नहीं करती, कविता भी सोदेश्य होती है, वह हमारे जीवन को परिवर्तित करती है, जीवन को नई दिशा देती है, आप कह सकते हैं कि स्वांता सुखाय से कविता का जन्म हुआ, लेकिन उसका जो सामाजिक रूप है, वह हमेशा उसमें समाहित रहा, रचनाकार केवल अपने लिए स्रिष्टि नहीं करता, वह एक नए समाज, एक नए देश और एक नए विश्व का निर्मान करना चाहता है, जन्गतियों, विडम बनाओं और उसमें जो नकारने वाली चीजे हैं, जो बाधित करने वाली चीजे हैं, जो समाज को विगटन की ओर ले जाने वाली चीजे हैं, उसकी ओर संकेत भी करता चलता है, इसलिए अभी आप देखेंगे कि आज कल के जो रचनाकार हैं, वह व्य जन्ग से अपनी बात को अधिक प्रवावशाली ढंग से कहते हैं, इसलिए आज कविताओं का स्वरूप बदला है, छंद विधान की बजाये और तुकांत कविताएं नजर आती हैं, उनके विशे का विस्तार भी काफी हुआ है, कविता आम जन जीवन से जुड़ी है, उस हम सामाने रूप से जुड़ पाते हैं, और जो हमारे जीवन को आंदोलित करती है, आलादित करती है, और जीवन का परिश्कार करती है, तो इस तरह से हमने आज ये कविता के पठन पर बात किया है, और हमें उम्मीद है कि जब आप आगे के पाठों को पढ़ेंगे, तो य प्रिश्ट भूमी आपके लिए कारगर साबित होगी, हन्यवाद